Australia Big Bash League match number तेरह brisbaneheat और एडिलेड स्ट्राइकर के बीच खेला जाएगा। तो इस मैच की पूरी डिटेल हम देंगे और प्रेडिक्शन हमारी रिसर्च के आधार पर आपको मिलेगी, जिससे आप कोई भी fantasy app पर एक बेहतरीन टीम बना सकते हैं, बड़ा प्राइज जीत सकते हैं। तो देखिए बिना स्किप किए वीडियो को। तो सबसे पहले आपको Pitch Report बता देते हैं। तो यह मैच खेला जाएगा ब्रिस्बेन क्रिकेट ग्राउंड पर, जो कि बैटिंग के लिए बेहतरीन पिच है। तो यहाँ पर रन बहुत ज़्यादा लगेंगे। दोनों टीमों की ओर से आप बैट्समैनों को अपनी टीम में पिक कीजिएगा। तो यह पिच बैटर को सूट करता है और वहीं यहाँ पर थोड़ी बहुत स्पिनर को मदद मिल सकती है। तो देखिएगा ऑस्ट्रेलिया का यही एक ऐसा पिच है जहाँ पर फास्ट बॉलरों को ज़्यादा मदद नहीं मिलेगी। तो इसके आधार पर आप अपनी टीम बनाइएगा। तो आगे आपको बता दें, इन दोनों टीमों के बीच जो लास्ट पाँच मैच खेले गए हैं उन मैचों में देखिए आप स्ट्राइकर इकहत्तर रन से जीती, वहीं हीट उनचालीस रन से जीती और हीट फिर छः विकेट से जीती और वहाँ स्ट्राइकर बयासी रन से और स्ट्राइकर दो रन से। तो ये स्ट्राइकर भारी पड़ रही है brisbaneheat पर। तो आगे आपको हम बताने जा रहे हैं इन टीमों के लास्ट पाँच मैच के रिजल्ट। तो brisbaneheat पिछले अपने पांचों मुकाबले हार कराई है, तो इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। तो वहीं आपको बता दें एडिलेड स्ट्राइकर पिछले अपने पाँच में से चार मुकाबले जीते हैं, तो एडिलेड स्ट्राइकर भारी लग रही है। तो इसके आधार पर आप अपनी टीम बनाइएगा। तो आगे आपको हम बताते हैं एडिलेड स्ट्राइकर के प्रत्येक प्लेयर की करंट फॉर्म और पिछला रिकॉर्ड और सब कुछ हम आपको बताने जा रहे हैं, जिसके आधार पर आप ग्रांड लीग की टीम तैयार करेंगे dream11 की। तो बता दें आपको सबसे पहले जैक विदरलैंड, जो कि लेफ्ट हैंड बैट है और ओपनिंग करते हैं। तो इनको ओवरऑल टी ट्वेंटी में इसने पिचासी मैच खेले, उसमें दो हज़ार सैंतालीस रन है और हाईएस्ट इनका एक सौ पंद्रह रन का है और वहीं एवरेज पच्चीस का है और स्ट्राइक रेट एक सौ अट्ठाईस, जो कि ठीक है। इस प्लेयर को आप अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा, क्योंकि पिछले दो मैचों में इसने दस और सात रन बनाए हैं, लेकिन ये इससे ज़्यादा बेहतर खेल दिखा सकते हैं। तो बिग बैश की बात करें तो इसने अस्सी मैच खेले, अठारह सौ निन्यानवे रन है, एक सौ पंद्रह हाईएस्ट है और बेहतर छक्के लगाए हैं। तो वहीं इसकी कल के मैच की अपोजिशन टीम जिसमें हीट के सामने इनका प्रदर्शन देख लेते हैं, ग्यारह मैचों में दो सौ चौंतीस रन और बावन रन हाईएस्ट है और एवरेज तेईस का और वहीं एक सौ इकतीस की स्ट्राइक रेट है। तो इस लिहाज से इस प्लेयर को पिक करना ज़रूरी है, क्योंकि ये हीट के सामने अच्छा प्रदर्शन करता है।
तो वहीं बात करते हैं मैथ्यू शॉर्ट, जो कि ओपनर हैं और ये ऑलराउंडर हैं वैसे तो, क्योंकि ये बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग तो शानदार करते ही हैं। तो इनके पिछले मैचों में देखें तो चौरासी रन, नौ रन और पैंसठ रन, ये बढ़िया फॉर्म में है और एक विकेट भी निकाला है। तो इस प्लेयर को तो पिक करना ज़रूरी है ही। ओवरऑल इसका रिकॉर्ड देखें तो छप्पन मैच ये सिर्फ बिग बैश में ही खेलते हैं, तो खासा एक्सपीरियंस है। और इस प्लेयर ने ग्यारह सौ नौ रन लगाए हैं, हाईएस्ट एटी नाइन का है और एवरेज थोड़ा कम है, बाईस का है, क्योंकि ये कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, लगातार ये बेहतरीन प्रदर्शन नहीं करते हैं। तो इनका स्ट्राइक रेट एक सौ चौंतीस का है। तो इस प्लेयर को आप टीम में रख सकते हैं। हीट के सामने इसने तीन मैच में चार विकेट भी निकाले हैं, लेकिन बैटिंग में कुछ खास नहीं किया है। तो इनको हम फिफ्टी फिफ्टी में रखेंगे, तो रख भी सकते हैं और नहीं भी रख सकते हैं। तो वहीं बात करते हैं क्रिस लिन की, जो कि पहले brisbaneheat की ओर खेलते थे और कैप्टन भी थे, लेकिन इस बार ये एडिलेड स्ट्राइकर की ओर हैं और इनका हीट के सामने पहला मैच होगा अपनी टीम के सामने, पुरानी टीम के सामने और अपने ग्राउंड पर, क्योंकि brisbaneheat इनका ग्राउंड रहा है। तो ये मैच विनर होंगे और इनको हम कैप्टन भी बनाएंगे अपनी dream11 team का, क्योंकि ये अपने होम ग्राउंड पर खेल रहे हैं, हैं एडिलेड स्ट्राइकर की ओर से। तो देखिए इन, इनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो एक सौ पाँच मैच बिग बैश में और तीन हज़ार एक सौ दस रन और शतक भी है और स्ट्राइक रेट तो लाजवाब है एक सौ सैंतालीस का, और छक्कों के ये मास्टर हैं, एक सौ तिरासी छक्के लगाए हैं। और फॉर्म भी करंट फॉर्म इनका ठीक चल रहा है, अभी इकतालीस, छत्तीस और अट्ठाईस रन बनाए हैं। तो इस लिहाज से ये बड़ी पारी कल खेल सकते हैं। तो इनको टीम में रखेंगे और कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर बनाएंगे। तो इनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें दो सौ चवालीस मैच में छः हज़ार सात सौ इकसठ रन है, एक सौ तेरह हाईएस्ट और इकतीस का एवरेज है, बढ़िया है। और स्ट्राइक रेट तो इनका लाजवाब है ही। तो ये हार्ड हिटर बैटर इनको ज़रूर रखिएगा, हंड्रेड परसेंट रखिएगा। वहीं बात करें एडम हॉज, जो कि नए प्लेयर हैं यहाँ बिग बैश के नज़रिए से, और पिछले तीन मैचों में इन्होंने चालीस, जीरो, चार और अट्ठाईस रन बनाए हैं। तो थोड़ा बहुत फॉर्म है इनके साथ। बिग बैश में ये, ये तीन मैच खेले हैं। और ओवरऑल देखें तो छियानवे मैच में दो हज़ार पाँच सौ सत्रह रन, हाईएस्ट इनका एक सौ उन्नीस रन है, एवरेज बढ़िया है और स्ट्राइक रेट एक सौ छियालीस। तो इनको भी हम पिक करेंगे और एक ओपनर को अपन हटाएंगे। तो dream11 में ये एक्सपेक्टर साबित हो सकते हैं, ये बढ़िया प्लेयर हैं। कॉलिन डी ग्रांडहोम, ये ऑलराउंडर है, इनको सब जानते हैं।
बिग बैश में ये अभी इस बार ही खेल रहे हैं और इनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो बेहतरीन है। विकेटों में इन्होंने दो सौ चौंतीस मैचों में इकहत्तर विकेट निकाले हैं और रनों के हिसाब से इनका एट्टी सिक्स हाईएस्ट है और तीन हज़ार आठ सौ उनहत्तर रन अब तक लगा चुके हैं। ये एक सौ सत्तावन का इनका एवरेज है, सात तैंतीस और बारह रन और दो विकेट। हम इनको कल के मैच के लिए स्किप करेंगे, इनको हम टीम में नहीं रखेंगे। और वहीं देखें थॉमस केली, जो कि 18 मैच के लिए हैं बिग बैश में, 230 रन है, इकतालीस हाईएस्ट है, 125 का स्ट्राइक रेट है। और इनको हम अपनी टीम में नहीं रखेंगे क्योंकि ये नीचे निचले क्रम में बल्लेबाजी करते हैं और क्रिस लिन जैसे बल्लेबाज अपने होम ग्राउंड पर खेलेंगे तो इनका इस मैच में कोई काम नहीं है, इनको आप टीम में नहीं रखें। वहीं बात करें हैरी नेल्सन, ये विकेट कीपर बल्लेबाज, इनका कोई खासा प्रदर्शन नहीं दिख रहा। उनतीस मैच में इन्होंने दो सौ अठहत्तर रन है, चौवालीस हाईएस्ट है, एवरेज बहुत कम है अट्ठारह का और स्ट्राइक रेट भी इनका हल्का है। तो इस प्लेयर को ये भी निचले क्रम में बल्लेबाजी करते हैं तो इस टीम में इनकी भी जगह नहीं बनती है, तो इनको भी अपन स्किप करेंगे। वैसे भी बैटिंग ग्राउंड है तो ऊपर के बल्लेबाज बढ़िया खेलेंगे, तो इनको भी आप स्किप करिए। तो वहीं बात करते हैं रशीद खान की, जो कि अफगानी प्लेयर, स्पिन बॉलर, स्पिन का बादशाह। तो ये बेहतरीन फॉर्म में भी है, तीन विकेट और एक विकेट निकाले हैं और कल के जैसे ग्राउंड में इनको विकेट एक आध ज़रूर मिलेगा, तो इनको अपन टीम में रख सकते हैं। और इनका हीट के खिलाफ एक मैच में दो विकेट है और इनका डाटा देखें तो डाटा तो इनका बेहतरीन है ही। तीन सौ उनसठ मैच में विकेट देखिए चार सौ नब्बे, लाजवाब। तो इनको तो आप टीम में ज़रूर रखिए। बात करें वेस आगार, डब्लू आगार, जो कि बयालीस मैच बिग बैश में खेले हैं, तिरपन विकेट है इनके और चार विकेट बेस्ट है, तैंतीस रन देके और जीरो विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट। और इस टीम के खिलाफ इसने पाँच मैच में दस विकेट निकाले हैं, तो इनको तो अपन श्योर पिक करेंगे, इनको अपनी टीम में ज़रूर रखेंगे। वहीं हेनरी थॉर्नटन, जिन्होंने चार विकेट, पाँच विकेट, दो विकेट, पिछले तीन मैचों का ये शानदार प्रदर्शन और ग्यारह मैच में पच्चीस विकेट। तो इनको कल की टीम के लिए हर एक ड्रीम टीम बनाने वाला बंदा इसको टीम में लेगा, लेकिन अपन इसको स्किप करेंगे क्योंकि Dream11 में जब तक हम रिस्क नहीं उठाएंगे तब तक हम ग्रैंड लीग नहीं जीत सकते। अगर आप स्मॉल लीग में टीम लगाते हैं तो इसको आप ज़रूर पिक करिएगा। ग्रैंड लीग में हम इनको स्किप करके ये रिस्क उठाएंगे जिससे कि हम जीत पाएँ, हमारा कंपटीशन कम लोगों से हो। तो ये बेहतरीन फंडा है Dream11 का, जो आपको ध्यान में रखना है। पिछले डाटा के हिसाब से देखिएगा क्योंकि क्रिकेट में ग्राफ ऊपर और नीचे चलता है। इसने लगातार ये तीन मैचों में विकेट निकाले हैं, तो ये चौथे मैच में फ्लॉप होने के इसके नाइन्टी परसेंट चांसेज है और वो भी ग्राउंड ब्रिस्बेन का है जहां मदद बॉलर को ज़्यादा नहीं मिलने वाली।
तो आगे देखते हैं पीटर सिडल, जो कि इस टीम के कैप्टन भी हैं, क्योंकि ट्रेविस हेड अभी ऑस्ट्रेलिया टीम में खेल रहे हैं तो वो ये लीग नहीं खेल रहे अभी, वो टेस्ट मैच में खेल रहे हैं, तो उनकी जगह पीटर सिडल कप्तानी कर रहे हैं इस टीम की, जिनको पिछले दोनों मैचों में विकेट नहीं मिले क्योंकि अन्य बॉलरों ने काम कर दिया। तो इनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो बेहतरीन है, 104 मैच में इनके 125 विकेट है, पाँच विकेट सोलह रन देकर इनका बेहतरीन प्रदर्शन है। तो वहीं इकहत्तर मैच में इन्होंने नब्बे विकेट निकाले हैं बिग बैश में, बढ़िया है और बेस्ट पाँच विकेट है ही। और हीट के सामने इनके दस मैच में बारह विकेट है, तो ये एक या दो विकेट कल के मैच में ज़रूर निकालेंगे। तो इनको अपनी टीम में ज़रूर पिक करिएगा बॉलर के तौर पर। तो आगे आपको बता दें brisbaneheat की बात करते हैं तो इनके रिकॉर्ड देखते हैं तो मैक्स ब्राइंट जो कि ओपनिंग बैटर हैं, ये लगातार प्रदर्शन बढ़िया नहीं करते हैं, इक्यासी रन सत्तावन रन और जीरो पर आउट हुए पिछले मैच में, तो इनको आप टीम में रख सकते हैं। इनका रिकॉर्ड देखें तो पचास मैच में एक हज़ार सत्रह रन इक्यासी हाईएस्ट स्कोर है इनका, जो कि अभी पीछे बनाया था। और ये युवा बल्लेबाज है, तो इनको आप टीम में रख सकते हैं। सात मैच में एक सौ बारह रन स्ट्राइकर के खिलाफ और बत्तीस हाईएस्ट, ये इससे बेहतर खेल सकते हैं। तो वहीं बात करते हैं कॉलिन मुनरो, जो कि बहुत ही बढ़िया प्लेयर हैं, लेकिन पिछले मैचों में ये अपना खास प्रदर्शन नहीं दिखा पाए हैं। आठ जीरो तेरह पंद्रह पैंतीस ये रन बनाए हैं। हाँ, धीरे धीरे लय पकड़ रहे हैं, तो इनको आप टीम में रख सकते हैं। ये चौंतीस मैच में बिग बैश में नौ सौ तीन रन और एक सौ चौदह हाईएस्ट स्कोर है, शतक भी है और स्ट्राइक रेट ठीक है इनका, तो इनको आप टीम में रख सकते हैं। तो वहीं बात करें सैमुअल बिलिंग्स, जो कि इंग्लैंड से आते हैं, विकेट कीपर हैं, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, ये बढ़िया बैट्समैन है। बिग बैश में इन्होंने पिछले मैच में छः रन बनाए थे। वहीं इनके तैंतीस मैच हैं, उनमें आठ सौ अट्ठावन रन है और तिरासी हाईएस्ट है, स्ट्राइक रेट एक सौ बयालीस का बढ़िया। ओवरऑल टी ट्वेंटी में देखें तो दो सौ तिरालीस मैच में चार हज़ार छः सौ साठ रन है, पचानवे हाईएस्ट है इनका और एक सौ तीस का एवरेज स्ट्राइक रेट। तो इस लिहाज से इस प्लेयर को आप टीम में ज़रूर रखिएगा। वैसे भी विकेट कीपर में इनको अपन पिक करेंगे, तो ये हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रहेगा, dream11 team में, और ये बढ़िया पॉइंट भी हमें देगा। तो वहीं बात करते हैं जेम्स जॉन पियर्सन, ये भी विकेट कीपर में आते हैं, मिडिल ऑर्डर बैटर है ये, उनके आंकड़े बेहतरीन है। पिछले मैच में इन्होंने तिरालीस रन बनाए थे अपनी टीम के लिए, नब्बे मैच खेले हैं बिग बैश में, तेरह सौ सड़सठ रन है और उनहत्तर इनका हाईएस्ट है, स्ट्राइक रेट एक सौ पच्चीस का है। तो ये वैसे बिग बैश ही खेलते हैं। तो इनका एडिलेड के खिलाफ देख लेते हैं, दस मैचों में दो सौ सत्तानवे रन, उनहत्तर हाईएस्ट है और बयालीस का औसत, एक सौ छियालीस।
का स्ट्राइक रेट, बेहतरीन स्ट्राइक रेट इस टीम के खिलाफ, तो इस टीम को ये पसंद करते हैं, तो हम भी इनके साथ चलेंगे, इनको टीम में रखेंगे। अगर ज़्यादा टीम बनाते हैं तो कुछ टीमों में इनको हटा देंगे, अगर दस टीम बनाते हैं तो पांच टीम में इनको ज़रूर रखेंगे, मतलब ये फिफ्टी फिफ्टी प्लेयर हैं। तो वहीं बात करें रॉस एंड्रू वाइटली, जो कि इंग्लैंड के बेहतरीन बल्लेबाज, बिग बैश में ये अभी इस बार खेल रहे हैं। तो पिछले मैचों में एक रन, चौदह रन, अट्ठाईस रन इनका टी ट्वेंटी में ये स्टेटस है। तो ओवरऑल इन्होंने एक सौ उन्यासी मैच खेले हैं, दो हज़ार नौ सौ चौरानवे रन है, इक्यानवे इनका हाईएस्ट है। एवरेज थोड़ा कम है लेकिन स्ट्राइक रेट बेहतरीन है एक सौ इकतालीस का। तो बिग बैश में दो मैचों में इन्होंने छत्तीस रन बनाए हैं, अट्ठाईस रन इनका स्कोर। तो इनको आप टीम में पिक कर सकते हैं क्योंकि ओवरऑल रिकॉर्ड इनका अच्छा है। जेम्स जे बेजली, यह एक ऑलराउंडर हैं, राइट हैंड बैट हैं। बिग बैश में इनका इक्कीस मैचों में दो सौ पैंतीस रन, उनचास हाईएस्ट है और इन्होंने सत्रह विकेट भी अपने नाम किए हैं। तो पिछले मैच में देखें तो सोलह रन और एक रन और एक मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाले थे और एडिलेड के खिलाफ इनका एक विकेट, दो विकेट ये, तो इनको आप टीम में पिक कर सकते हैं। वहीं बात करें बॉलर एक्सवेयर कॉलिन बार्टलेट, ये बॉलर जो कि बढ़िया फॉर्म में है फिलहाल और एडिलेड के खिलाफ इसने चार मैच में चार विकेट लिए हैं, तो इसको आप कल के मैच के लिए तो स्किप ही करिएगा। वहीं बात करते हैं मार्क थॉमस टेकेटी, इसने नौ मैच में बारह विकेट लिए हैं एडिलेड के खिलाफ और इनका बिग बैश में देखें तिरसठ मैच में इक्यासी विकेट, तीन विकेट बेस्ट हैं, अट्ठाईस रन देखे। तो इकॉनमी इनकी आठ पॉइंट आठ की जो थोड़ी महंगी है, लेकिन ये विकेट टेकर बॉलर हैं, तो इनको आप टीम में ज़रूर रखिएगा, ये आपको एक या दो विकेट निकाल कर ज़रूर देंगे कल के मैच के लिए। तो वहीं बात करें मैथ्यू कुहनेमैन, जो कि स्पिनर बॉलर हैं, बीस मैच खेले हैं, चौदह विकेट है। वैसे ये विकेट टेकर बॉलर नहीं दिख रहे, तो हम इनको कल के मैच के लिए स्किप करेंगे। ये एडिलेड के खिलाफ इनका प्रदर्शन देखते हैं, तीन मैच में इनके चार विकेट हैं, तो विकेट निकाल भी सकते हैं, लेकिन इनको अपन कम ही पिक करने के चांस है इसको। तो भाई बात करें मिचेल जोसेफ स्विप्सन, तो इस प्लेयर को हम अपनी टीम में ज़रूर रखेंगे क्योंकि ये लगातार विकेट लेता है और इस टीम के खिलाफ इनका आठ मैच में छः विकेट हैं और पिछले तीन मैचों में एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, इस इसका हिसाब से ये विकेट निकाल रहा है। और मैच खेले इसने छप्पन बिग बैश में, उसमें चौवन विकेट है और तीन विकेट इकतीस रन देकर है, तो इनको आप पिक करिएगा। तो इस तरह से ये अपनी dream11 टीम तैयार होगी, वो हम आपको दिखाएंगे।
यह आपकी स्क्रीन पर dream11 team इस मैच की। तो इस मैच में हम दोनों विकेट कीपर को रखेंगे क्योंकि यह बैटिंग ग्राउंड है, तो विकेट कीपर अच्छे खासे पॉइंट देंगे। तो बैट के अंदर हम क्रिस लिन, जैक विदरलैंड और एम ब्रायंट। क्रिस लिन क्योंकि इनका ये होम ग्राउंड है और इनको हम कैप्टन रखेंगे क्योंकि ये बड़े बड़े छक्के लगाएंगे इसको होम ग्राउंड पर। और वाइस कैप्टन हम एम ब्रायंट को, जो कि युवा धाकड़ बल्लेबाज है, इसके साथ जाएंगे। और वहीं ऑलराउंडर की बात करें तो मैथ्यू शॉर्ट, जैक बेजली और मैट रेनशो इनकी तरफ जाएंगे क्योंकि ये तीनों ही बेहतरीन फॉर्म में हैं। और बॉलर की ओर हम बड़ा रिस्क ले रहे हैं, पीटर सिडल को ले रहे हैं और मार्क स्टिकेटी को। और रशीद खान तो वैसे ही है क्योंकि ये एक आध विकेट हर मैच में लेता है, साथ में थोड़ी बहुत बैटिंग भी करता है, इस लिहाज से रशीद खान अपनी टीम में ज़रूर बनेगा। तो आप इस तरह ये टीम बना सकते हैं जो कि ग्रैंड लीग के लिए बनाई गई है। और आपको पता है ग्रैंड लीग हम तभी जीत पाएंगे जब हम बड़ा रिस्क उठाएंगे। और इस टीम के अंदर हमने मैक्स ब्रायंट को वाइस कैप्टन बनाकर ये बड़ा रिस्क उठाया है। और आप भी बनाइए ये ड्रीम टीम और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। और टॉस होने के बाद एक आध चेंज हो तो वो आप कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।